गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, अभी अपने थोड़ा स्टोक्स लॉ के बारे में डिस्कस किया था और वैसे स्टोक का जो नियम है वह normally F is equal to six pi eta R V है, ध्यान रखिएगा। तो इसमें बताया गया था कि जो भी मीडियम है, कोई भी मीडियम है, उस मीडियम में किसी आर त्रिज्या के ऑब्जेक्ट को वी वेग से गिराया जाता है तो उस पर लगने वाला जो बल है एफ, वह six pi eta R V होता है। अब देखिए, सर जॉर्ज स्टोक ने एक एक्सपेरिमेंट किया, उनको सर की उपाधि दी गई थी, साइंटिस्ट। तो किसी भी लिक्विड में, किसी पात्र में यह एक लिक्विड भरा हुआ है, एक द्रव भरा हुआ है, उसमें एक मेटालिक गोला, गोलाकार ऑब्जेक्ट है, किसी भी धातु का बना हुआ, कुछ भी मीडियम हो सकता है इसमें, वह उसमें फ्रीली फॉल करवाया गया, ऊपर से इसको छोड़ दिया गया इसे लिक्विड में डूबने के लिए किसी भी ऊंचाई से। अब जैसे ये लिक्विड के कांटेक्ट में आता है तो एक एक खास गहराई तक ये जाता है, खास गहराई तक जाता है। अब वो गहराई डिपेंड करती है, एक तो इसकी कि, कितनी ऊंचाई से गिराया गया है, या इसका वेग कितना था, इसका द्रव्यमान कितना था, लिक्विड का जो जो लिक्विड है उसकी विस्कोसिटी कितनी है, उसकी डेंसिटी कितनी है, इस मेटल की डेंसिटी कितनी है, इसका आकार कितना बड़ा है, इन सब बातों पर यह निर्भर करता है। तो सबसे पहले यहाँ पर दो प्रकार के सिस्टम है। पहला सिस्टम तो है यह गोला, कि यह एक माध्यम का बना हुआ है, इसकी डेंसिटी है, इसकी त्रिज्या है, और दूसरा है यह लिक्विड, इसकी डेंसिटी है, इसकी विस्कोसिटी है। तो जो भी गोला है उसकी त्रिज्या स्मॉल are मानी गई है, जो गोला जिस धातु का बना हुआ है उसकी डेंसिटी है वो रो मानी गई है। तो गोले का आयतन है वी माना गया है, that is equal to four by three pi R cube. अब आते हैं लिक्विड पर। लिक्विड है उसकी डेंसिटी सिग्मा मानी गई है। ध्यान यहाँ पर इंपॉर्टेंट यह है कि जो गोले की डेंसिटी है वह रो है और लिक्विड की डेंसिटी है वह सिग्मा है। और जो लिक्विड है, द्रव है, उसकी जो श्यानता है या श्यानता गुणांक है वह नीटा है। अब जैसे इस गोले को इस लिक्विड में फ्रीली फॉल करवाया जाता है तो यह इस लिक्विड में डूबने लगता है। तो लग डूबने लगता है तो इस प्रकार तीन प्रकार के बल लग रहे हैं। सबसे पहला बल है वेट डब्लू, जिसको मैं डब्लू वन बोल रहा था पीछे वाले लेक्चर में, डब्लू वह है एम जी, उस गोले के भार के कारण से। उस गोले का द्रव्यमान एम है, उस पर जी ग्रेविटेशनल कांस्टेंट या गुरुत्वाकर्षण बल त्वरण लग रहा है, तो उसके कारण से इसका जो भार है वह हो गया एम जी। ओके, जो डाउनवर्ड है, ऊपर की तरफ जो बल रहेगा सबसे पहला बल है थ्रस्ट और दूसरा है इस पर विस्कस बल, श्यान बल, इसको श्यान बल बोलते हैं और उसको उत्प्लावन बल या थ्रस्ट बोलते हैं। तो वह थ्रस्ट है वह नॉर्मली गोले का जो कांटेक्ट होता है लिक्विड के साथ में, तो तब वो लिक्विड उस गोले के कांटेक्ट के कारण से उसकी सरफेस पर ऊपर की तरफ बल लगाता है। तो सबसे पहला बल यहाँ पर है फोर्स ड्यू टू वेट, बल जो है वह भार के कारण से कितना बल लग रहा है। तो W is equal to M G, M द्रव्यमान है, यहाँ पर देखिएगा कि डेंसिटी क्या होती है, density is equal to डेंसिटी को अपन यहाँ पर क्या बोला गया है, आ, किसी भी आ, जो गोला है उस गोले की डेंसिटी रो बोली गई है। तो रो रो इसकी डेंसिटी है, तो यहाँ पर इसकी डेंसिटी जब रो है तो ये हो जाएगा एम बटे वी, द्रव्यमान बटे आयतन। तो यहाँ से मैं m is equal to rho V लिख सकता हूँ। तो यहाँ पर एम जी की बजाय मैंने रो वी रो कर दिया इंटू जी। अब वी है वह गोले का आयतन है, तो चार बटे तीन pi r cube rho g हो गया। अब दूसरा इस पर बल लग रहा अपवर्ड फोर्स थ्रस्ट, जो ऊपर की तरफ लग रहा है, that is called F T. Okay, तो F T due to buoyancy of liquid displayed acting vertically upward. आप इसको यूँ समझिए कि जो भी थ्रस्ट है वह जो भी लिक्विड है उसके बॉयंसी फोर्स के कारण से है कि उस गोले ने कितना एरिया उस लिक्विड के ऊपर कवर किया और वह लिक्विड के कारण से उस पर बॉयंसी फोर्स कि ऊपर की तरफ कितना बल उस लिक्विड ने उस पर लगाया। तो ये बॉयंसी है, लिक्विड की बॉयंसी है कि उसने गोले ने, अब ये किस प्रकार से डिसाइड करेंगे उस पर कितना बल लगाया, तो गोले के द्वारा जब लिक्विड के कांटेक्ट में आया तो गोले के आयतन के कारण से उसमें कितनी जगह से कितना आयतन का लिक्विड है वो अपनी जगह से हटा दिया। आप ये देखिए किसी भी पात्र में जल भरा हुआ है, अगर उसमें आप कोई भी पत्थर डालते हैं या कोई भी भार डालते हैं तो उसके आयतन में वृद्धि हो जाती है। तो वृद्धि कितनी होगी, तो जो उत्प्लावन बल होता है वह किसी भी पिंड के द्वारा उसके वजन के बराबर हटाए गए जल के बराबर होता है या द्रव के बराबर होता है। तो वो बॉयंसी है, बॉयंसी ऑफ लिक्विड है, डिस्प्ले जो कि उस लिक्विड को कितना डिस्प्लेस किया वहाँ से, और यह वर्टिकली ऊपर की तरफ लगता है। ओके, अब ये कितना होगा, जो कि थ्रस्ट है वो कितना होगा, वह वेट ऑफ लिक्विड डिस्प्ले, जितना भी उसने वो लिक्विड हटाया है जब वो उसके कांटेक्ट में आया, तो जितना लिक्विड हटाया है उसका आयतन कितना है और उस आयतन के रिस्पेक्ट में उसका वेट कितना है, उस वेट के बराबर होगा वह एफ टी थ्रस्ट फोर्स। अब वेट किसी उस लिक्विड का वेट कैसे ज्ञात करेंगे, जो लिक्विड है उसका वेट ज्ञात करने का तरीका, भार ज्ञात करने का तरीका क्या है, भार ज्ञात करने का तरीका तो सीधे सीधा एक ही है कि भार वही एम जी होता है। अब यहाँ पर जो लिक्विड है उसका द्रव्यमान ना हो कि उसका तो वॉल्यूम होगा, क्योंकि लिक्विड होता है उसको किलोग्राम में नहीं नापते हैं, उसको लीटर में नापते हैं। और इसकी सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि एक मीटर लंबा, एक मीटर चौड़ा और एक मीटर ही ऊंचा कोई भी पात्र है उसमें एक्यूरेट एकदम सही एक हज़ार लीटर लिक्विड आता है पानी के लिए। तो पानी का जो स्टैंडर्ड मात्रा का वो एक घन मीटर बराबर एक हज़ार लीटर। ओके, अब देखिए यहाँ पर जो weight of liquid displace displaced है उसको ज्ञात करने के लिए कि जो हटाए गए द्रव का भार, तो हटाए गए द्रव का भार कितना होगा, तो भार वह उस द्रव का आयतन, हटाए गए द्रव का आयतन गुणा द्रव की घनत्व, द्रव का घनत्व गुणा जी। तो जो हटाए गए लिक्विड का वॉल्यूम गुणा डेंसिटी मिलके तो उसका द्रव्यमान बताएंगे, और अगर उसको जी से गुणा कर देंगे तो वह बाहर हो जाएगा। तो ये एक प्रकार से वी और ये डेंसिटी, जैसा आपने यहाँ पर ज्ञात किया था वैसे ही। अब यहाँ पर आयतन कितना है, तो आयतन उतना ही होगा उस द्रव का, हटाए गए द्रव का, जितना उस गोले का आयतन है। वो गोले में जितना आयतन है उतना ही वह लिक्विड को हटाएगा। तो गोले का आयतन कितना था, चार बटे तीन पाई आर क्यूब, और जल का, सॉरी जो भी लिक्विड है उस लिक्विड का घनत्व कितना है वह है सिग्मा, और गुरुत्वाकर्षण त्वरण है वह जी। तो ये हो गया F T is equal to four by three pi R cube sigma G. अब देखिए कि वेट है वह है एम जी, द्रव के जो हटाया गया भार है वह है एफ टी। एफ टी है, हटाया गया जो भार है वो बॉयंसी फोर्स या बॉयंसी के रूप में ऊपर की तरफ लगता है, और जो वेट है वो नीचे की तरफ लगता है। तो एक भार ऊपर की तरफ लग रहा है, एक भार नीचे की तरफ लग रहा है। अगर दोनों बराबर हो जाएंगे तो वह गोला वहीं पर रुक जाएगा, डूबना बंद हो जाएगा, बैलेंस की कंडीशन में रहेगा। और जो भी ज़्यादा होगा उसी का असर होगा। अगर भार ज़्यादा है गोले का तो वह डूबता रहेगा, और बॉयंसी फोर्स ऊपर की तरफ ज़्यादा है तो वह वापस सतह पर आ जाएगा। तो effective weight of body in a liquid, तो अब यहाँ पर देखिए कि उस लिक्विड में, उस द्रव में जो भी गोला फ्रीली फॉल हुआ है, मुक्त रूप से गिरा है, उसका प्रभावी भार कितना होगा। तो प्रभावी भार होगा ऊपर की तरफ जो बल लग रहा है वह और नीचे की तरफ बल रहा है, दोनों के अंतर के बराबर। अब आप ये देखिए, जो पानी की बाल्टी है जब वह कुएं में डाली जाती है और उस कुएं में डालने के बाद जब कुएं के पानी में वह रहती है तब तक उस पर कोई भी बल महसूस नहीं होता है, क्योंकि बाल्टी के द्वारा हटाए गए द्रव का भार और बाल्टी के खुद का भार दोनों बराबर होते हैं। तो दोनों बराबर होने के कारण से बैलेंस की कंडीशन में होता है, इस पर इस पर कोई भी फोर्स महसूस नहीं होता है। लेकिन जैसे ही उसको जल से बाहर निकालते हैं उसका गुरुत्वाकर्षण बल काम करने लगता है और गुरुत्वाकर्षण कारण से वह बाल्टी भारी लगने लगती है। ओके, अब देखिए effective weight of a body in liquid, उस लिक्विड में, उस द्रव में उस बॉडी का प्रभावी भार कितना होगा। तो प्रभावी भार होगा वह होगा डब्ल्यू इफेक्टिव या W dash is equal to W minus F T, अर्थात उसका भार नीचे की तरफ काम कर रहा वह है, ये देखिए भार नीचे की तरफ काम है ये, तो डब्ल्यू में से ऊपर वाला जो ऊपर की तरफ काम कर रहा है एफ टी, वो घटा दिया जाए। अब देखिए यहाँ पर विस्कस फोर्स है, उसका रोल पहले इंपॉर्टेंट नहीं है, सबसे इंपॉर्टेंट है पहले थ्रस्ट का। तो जैसे ही गोले ने उसको टच किया तो उसने जल को हटा दिया या लिक्विड को हटा दिया, तो वो लिक्विड को हटाना उस लिक्विड की लेयर्स के विरुद्ध में कार्य करना हो गया, तो वो उतना ही उस पर बल लगाएंगे जितना जल हटाया, लिक्विड हटाया गया है, डिस्प्लेस किया गया है, प्रतिस्थापित किया गया है, उतना ही बल उस पर लगेगा। तो वह बल उसको हटाने के लिए मना करेगा, विरोध करेगा उसके लिए, तो वह विरोध करना और उसके वजन को बैलेंस करेगा।
अब देखिए ये हो गया डब्लू माइनस एफ टी, तो W minus F T value रख दीजिए, तो W dash is equal to four by three pi R cube rho g minus four by three pi R cube sigma g. तो W dash is equal to four by three pi R cube into rho minus sigma g. ये हो गया उस गोले का इफेक्टिव या प्रभावी भार, और यह नीचे की तरफ डाउनवर्ड काम कर रहा है, अर्थात अभी भी गोला है वह डूब रहा है उसमें, जब तक बैलेंस की कंडीशन में नहीं आ जाते हैं। अब अपन ने अभी इफेक्टिव वेट निकाला गोले का, प्रभावी जो भार है वह निकाला। अब देखिए जब गोला उसमें लिक्विड में है, उस माध्यम में है, तो उस पर एक और बल कार्य कर रहा है और वह बल है श्यान बल, जो कि उस पात्र में भरे हुए द्रव है उसकी परतों के बीच में घर्षण के कारण से। और वो कैसे, अभी अभी अपने एक डायग्राम पढ़ा था, वो डायग्राम अभी आपको मैं दोबारा डिस्कस करके बता देता हूँ, एक सेकंड के लिए मेमोराइज कर देता हूँ। ये देखिए, जैसे ही गोले ने इस जल को कांटेक्ट किया तो इसकी जो परतें हैं वो परतें पहले ऐसी थी, ऐसी थी, लेकिन जब गोले ने इसको टच किया तो ये परतें ऐसी हो गई। तो, तो इन परतों के बीच में गति भी मोशन हुई, ये देखिए अपनी जगह से ये प्रतिस्थापित हो गई हैं। तो इनमें प्रतिस्थापित होने के लिए इसमें एक प्रकार का बल कार्य किया जिसको अपन घर्षण बल बोलते हैं। वह घर्षण बल यहाँ पर लिक्विड के लिए श्यान बल है। तो वो अब ये परतें वापस लिक्विड की जो परतें हैं वह वापस अपनी प्रारंभिक अवस्था में कैसे आएंगी, तो ये ऊपर की तरफ कार्य करेंगे। तो ऊपर की तरफ कार्य करना होता है, परतें वापस ऊपर की तरफ आएंगी इस कंडीशन में, तो ये गोले पर ऊपर की तरफ बल लगाएंगे। अब देखिए, एक तो गोले पर जो पहले जो बल लग रहा था वो अपन ने बैलेंस कर दिया उसके भार के द्वारा, लेकिन अभी भी जो बल लग रहा है वह डाउनवर्ड ही है। तो गोले का जो डाउनवर्ड बल है वो बैलेंस होगा इन परतों के ऊपर की ओर लगने वाले श्यान बल के कारण से। तो वो श्यान बल है वो गोले को नीचे की तरफ गति करने से रोकेगा। ओके, तो यहाँ पर so retarding viscous force of liquid is given by F V. तो जो भी ऊपर की ओर जो रिटार्डिंग फोर्स है जिसको अपन श्यान बल बोल रहे हैं वो एफ वी है, और यह एफ वी है वह ऊपर की तरफ वर्टिकल डायरेक्शन में लगता है। और ध्यान रखिए कि जो श्यानता बल है वह गति का विरोध करता है, और गति का विरोध का मतलब है गति नीचे की तरफ है, गति, गोले की गति है वह डाउनवर्ड है, तो उस गति का यह विरोध करेगा। और that is given by Stokes law, F V is equal to six pi eta R V. तो यहाँ पर जो वर्टिकल फोर्स है या विस्कस फोर्स है ऊपर की तरफ, वह समानुपाती होता है वेलोसिटी के, अर्थात कोई भी ऑब्जेक्ट है उसका वेग जितना ज़्यादा होगा उस पर उतना ही ज़्यादा श्यान बल लगेगा। आप उसका प्रैक्टिकल देख सकते हैं। अगर आप किसी भी तेज़ हवा वाले माध्यम में गति कर रहे हैं या तेज़ डेंसिटी या फोग या कोहरे वाले माध्यम में गति कर रहे हैं, तब आप जितना तेज़ भागेंगे उतना ज़्यादा थकेंगे, जितना आपका वेग होगा उतना ही ज़्यादा उस आप पर ये वापस रिटार्डिंग फोर्स लगेगा। तो यह उन के लिए गति का विरोध करता है ये फोर्स। और जितनी ज़्यादा ये गति होगी उस, दूसरा जितना उसकी बड़ी त्रिज्या होगी, जितनी बड़ी त्रिज्या होगी, जितना बड़ा आकार होगा उस पर उतना ज़्यादा फोर्स लगेगा। इसका फ़ायदा आप देख लें, जो भी साइकिलिस्ट होते हैं, जो साइकिलिंग करते हैं, जब वो साइकिलिंग करते हैं या बाइक रेसिंग करते हैं तो वो एक फ़िक्स पोजीशन पर अपनी बॉडी को मोड़ लेते हैं। तो वो इसीलिए करते हैं कि ताकि वो अपना एरिया मिनिमम कर सकें। एरिया जो क्षेत्रफल है उनके शरीर के द्वारा वो न्यूनतम होगा तो उस पर लगने वाला बल भी कम होगा। तो बल अगर कम होगा, एरिया अगर मिनिमम होगा तो उस पर बल न्यूनतम लगेगा, तो अपना जो एरिया है वह एकदम न्यूनतम कर सकते हैं, उसके द्वारा बल कम हो जाएगा उस पर। तीसरा है वहाँ पर नीटा कि जो माध्यम है उस माध्यम की श्यानता कितनी है। तो आप देखिए कि अगर कीचड़ में तैरना आसान नहीं है क्योंकि उसकी विस्कोसिटी ज़्यादा है। सिंपल पानी में आप आसानी से तैर सकते हैं। अगर शहद से भरा हुआ तालाब हो तो उसमें आप नहीं, you can't swim, क्योंकि उसकी श्यानता ज़्यादा है। तो किसी भी एक बिंदु पर, अब गोला है वह उस लिक्विड में गति कर रहा है डाउनवर्ड, तो किसी भी बिंदु पर, किसी पॉइंट पर जो भी गोला है उसका उस माध्यम में वेट है ना, जो भार है वह भार कितना होगा, वह भार आ, होगा, वह बराबर होगा उस पर थ्रस्ट और जो विस्कस फोर्स है उसके बराबर। अर्थात वह गोला उस पर गति कर रहा है, किसी बिंदु के ऊपर जाके वह रुक गया है, तो वह रुका उस टाइम में उस गोले पर जितना भी बल लग रहा था या गोले का जो भार था वह किसके बराबर आएगा, ऊपर की ओर जो बल लग रहे हैं उनके बराबर, तभी तो वह बैलेंस की कंडीशन में आया, तभी तो वह क्रांतिक वेग की कंडीशन में आया। तो ऊपर की तरफ जो बल लग रहे हैं वो थ्रस्ट या उत्प्लावन बल और श्यान बल, और वो उस गोले के भार के बराबर हो गए। अब देखिए यहाँ पर W is equal to F T plus F V और W minus F T is equal to F V। अब W minus F T अभी अभी अपन ने डिस्कस किया था थोड़ी देर पहले ही कि W minus F T है वह किसके बराबर है, इफेक्टिव मास के, इफेक्टिव वेट के बराबर है। जो है वह वैल्यू है वह इफेक्टिव वेट के बराबर अपनी वैल्यू आई थी उस गोले के लिए। तो इफेक्टिव वेट है गोले का वो किसके बराबर हो गया है, वह एफ वी विस्कस फोर्स के। या आप अपन यूँ भी समझ सकते हैं कि गोले का जो इफेक्टिव वेट था उसको बैलेंस कौन करेगा, उसको संतुलन के लिए बैलेंस करेगा वह होगा श्यान बल, विस्कस फोर्स, तो उसके विस्कस फोर्स के बराबर ये आएगा। अब जो गोला है उस गोले पर जो इफेक्टिव फोर्स है वह इफेक्टिव फोर्स ड्राइविंग फोर्स की तरह कार्य करेगा और वह उस पर डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है। तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है तो किसी भी जो जो गोला है वह मैं एक एक, एक बिंदु पर जाके एक क्रिटिकल वेलोसिटी है उसको अटेंड करता है, उसको प्राप्त करता है और वह उसकी वेलोसिटी है उसकी क्रांतिक वेलोसिटी क्रांतिक वेग होगा। जब क्रांतिक वेग वह होगा जहाँ पर उसका जो प्रभावी भार है वह जो श्यान बल है उसके बराबर हो जाएगा। तो F dash is equal to F V किया है, तो इफेक्टिव जो मास वेट है, इफेक्टिव वेट है वह हो गया है W dash is equal to चार बटे तीन pi R cube rho minus sigma G is equal to जो कि श्यान बल है वह six pi eta R V और वी को वी टी से रिप्लेस कर दिया क्योंकि टर्मिनल वेलोसिटी आ गई है। अब टर्मिनल वेलोसिटी का मान यहाँ से अपन ज्ञात कर सकते हैं, V T is equal to दो बटे नौ sigma minus rho minus sigma R square G बटे नीटा। अब देखिए टर्मिनल वेलोसिटी या क्रांतिक वेग है वो किन किन बातों पर निर्भर करता है। देखिए क्रांतिक वेग है वो त्रिज्या के स्क्वायर पर निर्भर करता है, अर्थात जो भी ऑब्जेक्ट है उसका क्षेत्रफल या उसकी त्रिज्या जितनी ज़्यादा बढ़ेगी उस पर उतना ही ज़्यादा टर्मिनल वेलोसिटी उसकी होगी अटेंड करने के लिए। और जो टर्मिनल वेलोसिटी है वह जो भी माध्यम है और जो भी ऑब्जेक्ट है दोनों के घनत्व के अंतर पर निर्भर करता है और विस्कोसिटी के इन्वर्सली समानुपाती होता है। Thank you.